Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, today in this video we are going to do some extra question answers of class 4th EVS chapter The World in My Home. इससे पहले मैं आपको NCERT की रीडिंग करा चुकी हूँ और हमने क्वेश्चन Answers जो है NCERT के वो भी डिस्कस कर लिए थे। So now it's time to do some extra question answers और उससे पहले आपको अगर आप सोच रहे हैं किसी WRKSHEET करके काम चल जाएगा तो ऐसा नहीं होगा। आपको NCERT का जो चैप्टर है वो एक बार ज़रूर, I think her chapter की 10-15 मिनट की वीडियो होती है, आप उसको देख ले, इतने टाइम में एक चैप्टर प्रिपेयर हो रहा है आपका, तो उससे अच्छा क्या हो सकता है, उसको एक बार ज़रूर देख लें आप, because NCERT जब आप रीड करते हैं तभी कॉन्सेप्ट क्लियर होता है एग्जाम में। क्वेश्चंस ज़रूरी नहीं है आपसे डायरेक्ट ही पूछे जाएं, एमसीक्यू में कई बार थोड़ा घुमा के क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं, तो वो आप तभी अटेम्प्ट कर पाएंगे जब आपको चैप्टर क्लियर होगा। ओके, तो चलिए इसमें हम WRKSHEET स्टार्ट करते हैं। उसके बाद आप जानते हैं क्विज की वीडियो आएगी। उससे पहले आपको क्या करना है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो वीडियो के नीचे राइट साइड में रेड कलर से लिखा होगा सब्सक्राइब, उस पर टैप कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Okay, let's begin now. First question is Mariette likes to watch dash while Suzanne's favourite programme is dash. Starting में आपको टग ऑफ वॉर जो स्टोरी दी हुई है उसमें बताया होगा कि किस तरीके से मैरिएट की फैमिली में रोज़ एक क्वारल होता है घर में कि टीवी पर क्या चलेगा, जहाँ पर उसकी सिस्टर जो है सुजैन वो अपना फेवरेट सॉन्ग्स वाला एक प्रोग्राम है उसको देखना पसंद करती है, जबकि मैरिएट को कार्टून देखना पसंद है। तो यानी कि यहाँ पर पहले इसमें कार्टून आएगा, दूसरे में सॉन्ग्स, तो यानी कि ऑप्शन आपका ए करेक्ट है। Next question is Pratibha feels that the rules should not be dash for boys and girls. Pratibha को क्या लगता है कि रूल्स बॉयज़ और गर्ल्स के लिए क्या नहीं होने चाहिए, डिफरेंट नहीं होने चाहिए, should not be different, same होने चाहिए, because उसको जल्दी घर आना पड़ता है और उसके भाई लेट तक बाहर खेलते रहते हैं, this should not be done. Next is what did the children at the beach learn from Pillu aunty's action. Pillu aunty ने क्या किया था कि जो हमारा उनको आइसक्रीम जो देता है कुल्फ़ी वाला, वो 7 कुल्फ़ी देते हैं लेकिन 5 कुल्फ़ी के ही पैसे चार्ज करता है, लेकिन पिल्लू आंटी उसको 2 कुल्फ़ी के भी पैसे दे देती है। तो इससे आपको क्या पता लगता है, excess excuse the kulfi seller for his mistake, kulfi seller को उसकी मिस्टेक के लिए माफ़ कर देना चाहिए, ये आपने सीखा। You should pay for all the kulfis you have eaten, जितना आपने खाया है उतने कुल्फ़ी के पैसे देने चाहिए। You should be honest and fair, आपको ऑनेस्ट एंड फेयर रहना चाहिए, या फिर नन, कुछ नहीं सीखा आपने ऊपर वाली चीज़ों में से, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। आपको हमेशा ऑनेस्ट एंड फेयर ही रह, फेयर रहना चाहिए, कुल्फ़ी की ही बात हो चाहे किसी भी चीज़ की बात हो। Okay, next question is Dhondu thought that his elder uncle's behaviour was, Dhondu को क्या लगता है कि उनके जो बड़े अंकल हैं उनका behaviour due to his old age, उनकी ओल्ड एज के कारण है, हिंडरिंग his progress, उसकी प्रोग्रेस के को हिंडर कर रहा है, करेक्ट है, सही है, या फिर हेल्पिंग हिम, उसको हेल्प कर रहा है। तो उनको ये लगता है कि उनके जो अंकल है उनका बिहेवियर उसकी जो प्रोग्रेस है, जो वो चक्की लगाना चाहता है उसको हिंडर कर रहा है कहीं ना कहीं, क्योंकि वो मना कर देते हैं कि आप तुम्हें ये काम नहीं करना है। हिंडर मतलब बाधा होती है।
बाधा उत्पन्न करना किसी की प्रोग्रेस में। Okay, next is Ritu refuse to visit Meena's home because. Ritu Meena के घर जाने से मना कर देती है, क्यों? She do not want chocolate, she was tired, she scared of her uncle, या फिर नन। तो she was scared of her uncle because of his bad touch. तो यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। Next is why is there a quarrel in Mariette's family. Mariette की फैमिली में क्वारल क्यों हो रहा था? To watch TV programs, to purchase TV, to purchase computer, to go to picnic. Picnic जाने के लिए, कंप्यूटर खरीदने के लिए, टीवी खरीदने के लिए, टीवी देखने के लिए, टीवी में प्रोग्राम देखने के लिए। तो टीवी में प्रोग्राम देखने के लिए हो रहा था क्योंकि पापा को फुटबॉल मैच पसंद था, भाई को, अ, क्रिकेट मैच, उनको मैरियट को कार्टून देखना था, उनकी सिस्टर सुजैन को सॉन्ग और आंटी को सीरियल, मम्मी को उनका न्यूज़। ओके, तो सब लोगों को अलग-अलग चीज़ें देखनी थी और क्योंकि टीवी एक ही था तो वो पॉसिबल नहीं था। Dash made a mistake in charging money. किसने पैसा चार्ज करने में मिस्टेक की? भेलपुरी सेलर ने, कुल्फी सेलर ने, बलून सेलर या फिर टीवी सेलर। तो ये क्या था? कुल्फी सेलर ने। In Dhondu's family dash decide about all the small and big things. Dhondu की फैमिली में कौन थे जो कि बड़ी छोटी सब चीज़ें डिसाइड करते थे? उनके ग्रैंडफादर, फादर, मदर या एल्डर अंकल। तो वो थे उनके elder uncle. Next is write true and false for the following statements. In statement में लिखिए कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी गलत। First statement is everyone in Mariette's family had to watch the TV serial that her aunty enjoyed. सब लोग घर में आंटी वाला टीवी सीरियल देखना चाहते थे। This is absolutely false. सबकी जो, अ, टीवी में जो देखना चाहते थे वो अलग-अलग चीज़ें थी। Pratibha knows that even if her brother are late reaching home nobody will scold them. Pratibha को पता भी, पता था कि उसके भाई अगर लेट भी आते हैं तो कोई उनको स्कोल्ड नहीं करेगा, डांटेगा नहीं। This is true. Pillu aunty paid for all the kulfis that they, true, सब कुल्फी के पैसे पिल्लू आंटी ने दिए थे। Next is Akshay's grandmother did not want him to eat drink anything at Anil's house. This is true. उनकी ग्रैंड मदर चाहती थी कि वो अनिल के घर पे कुछ भी ना खाएं because their families were different. Her uncle told Meena to bring Ritu home so that he can play with them. This is false. Uh, उनके अंकल मीना को चाहते थे कि रितु को घर पे लेके आए, फिर वो उनको चॉकलेट देंगे। Everyone in Mariette family enjoyed watching football. कोई भी इंजॉय नहीं कर रहा है। आप पिक्चर देख लीजिए, पहली पिक्चर जो है उसमें सिर्फ फादर उनके हैप्पी है क्योंकि उनको फुटबॉल मैच देखना था, बाकी सब लोग सैड दिख रहे हैं। There was same rule for Pratibha and her brother in her family. बिल्कुल फॉल्स, बिल्कुल सेम रूल नहीं थे, डिफरेंट रूल्स थे प्रतिभा के लिए और उसके भाइयों के लिए। Pillu aunty was fair and honest, true है। Dhondu was not very confident about his new work, absolutely false. वो बहुत कॉन्फिडेंट था कि ये काम बहुत चलेगा क्योंकि गांव में और कोई चक्की पीसने, चक्की नहीं थी आटा पीसने के लिए, गेहूँ पीसने के लिए मतलब। Ritu was scared of Meena's uncle. Ritu Meena के अंकल से डरती थी, this is true.
Now there are some very short answer type question. सबसे पहला क्वेश्चन है, why was Pratibha hurrying home? Pratibha घर जाने की इतनी जल्दी में क्यों थी? Because she was, because it was late, काफ़ी लेट हो गया था घर जाने के लिए। Next is why did children at the beach think that they had, uh, saved some money? Beach पे बच्चों को क्यों लगा कि उन्होंने कुछ पैसे बचा लिए हैं? Because जो कुल्फ़ी सेलर था, kulfi seller charged for only five, charged for only five kulfis, उसने सिर्फ पाँच कुल्फ़ी का चार्ज बताया उनको। सपोज करिए कुल्फ़ी टेन की है तो उसने सिर्फ फिफ्टी बताया, जबकि कुल्फ़ी उन्होंने सेवन ली थी। Why did Akshay do not want to drink water at Anil's house? Anil के घर पे अक्षय पानी क्यों नहीं पीना चाहता था? Because her मद-, her grandmother, her grandmother told her not to do so, क्योंकि उनकी grandmother told him, sorry his grandmother, he was a boy, told him not to do so, उनको ऐसा करने के लिए उन्होंने मना किया था उनकी ग्रैंड मदर ने कि हमारे, और क्यों मना किया था? Because their families were different. ऐसा वो कहती थी कि हमारी फैमिलीज़ बहुत अलग है, फैमिलीज़ अलग है, that is okay, वो अपनी जगह है, बट खाना भी अपनी जगह है। ओके, आप प्यास से मर रहे हो और सोचो कि सिर्फ फैमिली डिफरेंट है इसलिए मैं पानी नहीं पीऊँगा, पीऊँगा, that is not correct. Okay, तो उनकी ग्रैंड मदर ने उसको उनका ऐसा करने के लिए मना किया था। Next is why could Dhondu not do what he wanted to do? Dhondu जो वो करना चाहते थे वो क्यों नहीं कर पा रहे थे? Because he can not take decision in his family, he can not take, या फिर आप लिख सकते हैं his elder uncle takes all the decision, क्योंकि सभी जो डिसीजन है वो उनके एल्डर अंकल लेते थे और ही refused him to do so, और उन्होंने उसको ऐसा करने के लिए मना कर दिया था डिसीजंस। ओके, नेक्स्ट है short answer question, what TV programs did the different people in Mariette's family wants to watch? ये मैं पूरा बता चुकी हूँ आपको पहले भी। चलिए एक एक से शुरू करते हैं। पहले मैरिएट से शुरू करते हैं। मैरिएट क्या देखना चाहती थी? मैरिएट देखना चाहती थी cartoon. Second, her sister Suzanne क्या देखना चाहती थी? सुजैन देखना चाहती थी, अ, कोई सॉन्ग्स, सॉन्ग्स का कोई सीरियल था। अ, नेक्स्ट, हर फादर, फादर क्या देखना चाहते थे? Football match, F four father, F four football. Brother क्या देखना चाहता था? Cricket match, cricket. Mother क्या देखना चाहती थी? मदर देखना चाहती थी न्यूज़। और आंटी क्या देखना चाहती थी? उनकी आंट देखना चाहती थी serial. Next is what did Fali, Nazu and their friends do at the beach? They ate ice cream, sorry they ate kulfi. अच्छा वैसे उससे पहले उन्होंने बहुत सारी चीज़ें की थी, राइड्स भी ली थी। दे सबसे अच्छा ये सबसे लास्ट में हुआ है वैसे कुल्फ़ी वाला। उसके पहले they played in sand and water, played in sand and water. उसके बाद जो giant wheel, sand and water. उसके बाद जो they ride in giant wheel, took ride in giant wheel, उसमें उन्होंने राइड भी ली थी। एंड then उसके बाद उन्होंने I think they bought bhelpuri and balloon, ate bhelpuri and balloon, और उसके बाद they ate ice cream. Next question है why did Dhondu want to buy chakki machine. Dhondu chakki machine क्यों खरीदना चाहता था? एंड गिव टू रीजंस, दो रीज़न बताइए कि क्या रीज़न। सबसे पहले तो रीज़न ये था कि there was no such machine in the village, गांव में ऐसी कोई मशीन थी ही नहीं, <clears throat> मशीन इन द विलेज, तो लोगों को ज़रूरत तो होती थी विलेज आटा गेहूं पिसवाने के लिए, तो उसको लगता है अगर वो लगा लेगा, he was confident. Second reason ये था, वो बहुत कॉन्फिडेंट था कि he can earn more money, that this will, this new work will help, will help him earn more money, उससे उसको काफ़ी पैसा भी मिलेगा for the family money. Okay, next is, अब देखिए ये KV के कुछ, अ, खुद की WORKSHEET के क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है what do you understand by discrimination. Discrimination से आप क्या समझते हैं? And have you seen discrimination in your society. ये तो आप ही बताएंगे, आपने कभी देखा है क्या डिस्क्रिमिनेशन होता क्या है? पहले मैं बता देती हूँ क्योंकि ये न्यू वर्ड है आपके लिए। चैप्टर में इसका जिक्र ज़रूर हुआ है लेकिन वर्ड कहीं यूज़ नहीं हुआ। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है ट्रीटिंग पीपल, अभी जेंडर की हम लोग बात करते हैं, ऑफ डिफरेंट जेंडर्स डिफरेंटली। अलग अलग जेंडर के जो लोग होते हैं, वैसे डिस्क्रिमिनेशन सिर्फ जेंडर पे ही नहीं होता, कास्ट पर भी होता है, कलर, क्रीड सब पे, लेकिन आप सिर्फ अभी इतना ही समझ लीजिए कि जेंडर बायस हम लोग बेसिकली देखेंगे, इसको जेंडर बायसनेस कहते हैं, ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड रहेगा यहाँ पर, जेंडर बायसनेस या फिर जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन नहीं, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन करिए क्योंकि यही मेंशन किया हुआ है आपके चैप्टर में। जब आप when you treat boys and girls differently, जब आप बॉयज़ और गर्ल्स को डिफरेंटली ट्रीट करते हैं, एक जेंडर को दूसरे से अच्छा समझते हैं या फिर उनके लिए अलग रूल्स होते हैं, बॉयज़ के अलग रूल्स हैं, गर्ल्स के लिए अलग रूल्स हैं, गर्ल्स घर में काम करेगी, बॉयज़ खेलने जा सकते हैं, वो बाहर नहीं जाएंगे, ऐसी जो मेंटालिटी है लोगों की उसे कहते हैं जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। ओके, तो ये वर्ड आप याद रखेंगे। या फिर जेंडर बायसनेस, बायस मतलब होता है, आपने ये सुना भी होगा कि कोई गेम खेलते हैं बायस है, बायस मतलब एक की तरफदारी करना, दूसरे के साथ बैड बिहेव करना, bad not in that sense but differently treat करना उनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you understand by good touch and bad touch, write some lines about it. चलिए गुड टच से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गुड टच होता है, you can explain Good touch as the way, एक सेकेंड, कैसे करेंगे आप गुड टच को एक्सप्लेन कि a touch that people through that, a touch through which people show, people show care and help. कोई आपकी केयर करता है, हेल्प करता है, जब ऐसा आपको लगता है तो वो गुड टच होता है। फॉर एग्जाम्पल होल्डिंग हैंड्स, आपका कोई फ्रेंड है या फिर आप अपने किसी एल्डर के साथ जा रहे हैं, उनके हाथ पकड़ रखा है आपने, वो एक गुड टच है। या फिर चेंजिंग बेबीज डायपर्स, हगिंग, ये कुछ गुड टच की एग्जाम्पल्स हैं। ओके, तो एक टच जो कि आपकी केयर या हेल्प के लिए किया जाए वो एक गुड टच है। बैड टच क्या होता है? बैड टच होता है kind that you, a kind of touch that you don't like. Just a minute, a touch which you don't like. अब ये कैसा हो सकता है? जो आपको ऐसा टच जो आपको पसंद ना हो। फॉर एग्जाम्पल हिटिंग, कोई आपको मार रहा है, वो भी एक बैड टच में आएगा, है ना। या फिर touching at your private parts. Okay, आप समझ जाते हैं कि कौन सा when someone touch you कि ये गुड टच है या फिर बैड टच है। और बैड टच अगर होता है तो आपको किसको बताना है उसके बारे में, अपने पेरेंट्स को या फिर टीचर्स को। Now next जो लास्ट ही हमारी कॉम्पिटेंसी है, हो सकता है एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए, नेम these brave women, क्योंकि जेंडर बायसनेस की बात हुई है चैप्टर में, तो कुछ वुमेन की आपको पिक्चर दी है, इनके नाम बताइए। सबसे पहले हैं ये हैं Indira Gandhi ji, Indira Gandhi first female prime minister थी इंडिया की, and she was daughter of Pandit Jawaharlal Nehru, इनको आप जानते होंगे, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थी इंडिया की, उनकी डॉटर थी और first and the only female prime minister of India. Okay, next is, इनकी भी पिक्चर आपने बहुत जगह देखी होंगी, ये है रानी लक्ष्मीबाई, लक्ष्मी बाई, या फिर इनको आप रानी ऑफ झांसी के नाम से भी जानते होंगे, झांसी की रानी, है ना। इन्होंने उत्तर प्रदेश के झांसी डिस्ट्रिक्ट पर रूल करती थी ये, और इंडियन जो रिबेलियन थे उनकी एक लीडिंग फिगर थी, और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट इन्होंने लड़ाई की थी इंडिया को इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंट कराने के लिए। नेक्स्ट is, ये हैं सावित्री बाई फुले, सावित्री बाई फुले एक इंडियन सोशल रिफॉर्मर रही है, एजुकेशनिस्ट रही है, गर्ल्स की एजुकेशन को बहुत बढ़ावा दिया है इन्होंने, पोएट भी थी, पहली फीमेल टीचर थी इंडिया की, ऐसा इन्हें कहा जाता है कि पहले टीचर सिर्फ मेल लोग जो थे, जेंट्स ही हुआ करते थे, पहली फर्स्ट फीमेल टीचर अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप सावित्रीबाई फुले ही याद रखेंगे। जीके का भी ये क्वेश्चन प्रिपेयर हो रहा है। और इंडिया में वुमेन के राइट्स के लिए बहुत लड़ाइयाँ की हैं इन्होंने। पहले तो ना लेडीज़ को पढ़ने दिया जाता था, सिर्फ घर का काम करती थी वो, और वैसे भी बहुत डिस्क्रिमिनेशन था, तो उसके अगेंस्ट ये लड़ी हैं Savitribai Phule ji. Next Mother Teresa, मदर टेरेसा, एक सेकेंड। मदर टेरेसा गरीबों की बहुत हेल्प करती थी, serve the poorest of the poor to live along them, उनके साथ रहती थी। कोई अगर बीमार इनको कहीं मिल जाए जिसकी कोई देखभाल करने वाला नहीं था, उसको अपने साथ ले आती थी और उनको लुक आफ्टर करती थी। ये हैं Kiran Bedi, first female IPS officer. Okay, Indian police services की पहली ऑफिसर, ऑफिसर थी ये 1972 में, कितने साल पहले की बात है। तो इनको, इन कुछ एग्जाम्पल्स को देख के हमें पता लगता है कि अगर गर्ल्स को चांस दिया जाए तो वो बहुत कुछ कर सकती हैं। फ़र्क सिर्फ इतना ही है कि लोग उनको चांसेस ही नहीं देना चाहते हैं, है ना। आईपीएस ऑफिसर बन सकती हैं, देश की प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर भी बन सकती है, अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ सकती है, सोशल रिफॉर्मर भी हो सकती है। ओके, तो अब women can could be anything, discriminate नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि, अ, बॉयज़ जो हैं उनके पास या फिर मेल जो है उनके पास कुछ ज़्यादा एबिलिटी है। Both the genders are equal, दोनों ही इक्वल है, दोनों को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए। सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये था हमारा चैप्टर। होपफुली चैप्टर आपको समझ में आया होगा एंड वेरी सून इसके जो क्विज है that will also be uploaded, उसका आप वेट करेंगे। Thank you so much for watching.